यहाँ मौजूद सारे साथियों को मेरा क्रांतिकारी सलाम। आज जो प्रेजेंटेशन मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ, मूलतः ये एक पेपर पे आधारित है, जो पेपर अभी हाल में जून में न्यूयॉर्क लेफ्ट फोरम में मैंने पेश किया था। लेकिन जैसा कि अमेरिकी संस्कृति में होता है, हर सवाल का समाधान टू मिनट नूडल्स की तरह किया जाता है, और इस तरह के गंभीर विषय पर भी आपको बोलने के लिए तीस मिनट या पंद्रह मिनट मिलते हैं। तो वहाँ पर बहुत ही संक्षेप में इस पेपर के मूल प्रश्नों पर मैंने चर्चा की थी। <clears throat> लेकिन यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा वक्त है, और जैसा कि कहा जाता है कि हम हिंदुस्तानी लोगों के पास वक्त बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए थोड़ा विस्तार से इन सवालों पर मैं अपने विचार रखना चाहूँगा। और मूलतः आज की प्रस्तुति मैं हिंदी में रखूँगा, क्योंकि हिंदी जगत का जो पाठक वर्ग है अक्सर वो इन सवालों पर होने वाली चर्चाओं से एक किस्म से बाहर रह जाता है। एक किस्म से कहा जाए कि इंग्लिश एक जो भारत का कॉलोनियल पास्ट रहा है, हमारे कॉलोनियल मास्टर्स की भाषा रही है, और इस वजह से ये महज एक भाषा नहीं रह गई है, बल्कि एक स्टेटस सिंबल बन गया है। किसी बहस में भी आ, कमजोर पड़ता पक्ष केवल अंग्रेजी बोलकर जीत सकता है बहस को। और इसलिए मुझे लगता है कि आज के समय में जबकि हिंदी जगत में एक आ, नया युवा इंटेलिजेंसिया पैदा हो रहा है, जो कि बहुत सारे सवालों पे बहुत ही संजीदगी के साथ सोच रहा है, पढ़ लिख रहा है, हालांकि अभी भी बहुत सारे ढांचागत बाधाएं, स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स हैं, क्योंकि दुनिया भर में सोशल साइंसेज में जो अच्छा लिटरेचर है, जो अच्छी बहसें हैं, वो अभी भी अंग्रेजी में ही मौजूद हैं और आ, उनका अनुवाद आमतौर पे अभी तक किया नहीं गया है। और एक कारण ये भी है कि हिंदुस्तान ने लूशन जैसा कोई बुद्धिजीवी नहीं पैदा किया, जिनकी प्रतिभा किसी भी रूप में गोर्की, ब्रेश्ट या वॉल्टर बेंजामिन से कम नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा चीनी जनता के लिए दुनिया भर का जो उस समय का प्रोग्रेसिव लिटरेचर था, सोशल Science में जो कुछ लिखा जा रहा था, मार्क्सवादी बहसें जो थी, कला साहित्य के संस्कृति में आलोचनात्मक सिद्धांत के क्षेत्र में जो काम हो रहा था, क्रिटिकल थियरी के क्षेत्र में, उसको चीनी भाषा में अनुवाद करने में खर्च कर दिया। छोटा सा जीवन जिया, लेकिन चीनी क्रांति की एक तरीके से बहुत बड़ी सेवा की, क्योंकि चीनी क्रांति को जिस किस्म के युवा इंटेलिजेंसिया की जरूरत थी, उसको गढ़ने का, उसको बनाने का और क्रांति के पक्ष में उसकी भर्ती करने का एक बहुत बहुत महान ऐतिहासिक कार्यभार लूशुन ने पूरा किया। किसी भी रूप में हम उनके स्टेचर की बराबरी नहीं कर सकते, लेकिन निश्चित तौर पे इतना जरूर कर सकते हैं कि पूंजी जैसी एक युगांतरकारी रचना के विषय में और आज के दौर में उसकी प्रासंगिकता के बारे में हिंदी भाषा में इस बात की प्रस्तुति की जाए। और ये मैं किसी हिंदी हिंदू हिंदुस्तान वाले नेशनलिस्ट पर्सपेक्टिव से नहीं कह रहा हूँ। अगर तमिलनाडु में होना चाहिए तो तमिल में होना चाहिए और महाराष्ट्र में होना चाहिए तो मराठी में होना चाहिए, लेकिन निश्चित तौर पे हमारी भाषा में ये बात हो। मैं कुछ जो तकनीकी शब्द हैं उनका मैं अंग्रेजी में भी नाम लूंगा। अगर कहीं पर कोई अस्पष्टता रह जाती है तो जो भी सुधी श्रोतागण हैं उनसे मैं अपेक्षा करूंगा कि वो इसको दर्ज करेंगे और जो इंटरैक्टिव सेशन होगा उसमें अपने संशय को, अपने आ, किसी अस्पष्टता को दूर कर लेंगे। आ, आज मतलब जब एक सौ पचास साल अभी परसों पूरे हुए, दरअसल ये एक सौ पचास साल के सेलिब्रेशंस शुरू हो गए थे इस साल की शुरुआत से ही। अभी हाल में ही दुनिया में कई जगहों पे इस तरह के कॉन्फ्रेंसेज हुए हैं जिसमें पूंजी के एक सौ पचास साल पे पूरे होने पर ये पूछा गया कि क्या मार्क्स की पूंजी आज के पूंजीवाद को समझने के लिए प्रासंगिक है। यह सवाल तब भी पूछा गया था जब इसके सौ साल पूरे हुए थे नाइनटीन सिक्सटी सेवन में। नाइनटीन सेवनटीन में इसलिए नहीं पूछा गया था क्योंकि रूसी क्रांति हुई और हाथ कंगन को आरसी किया और पढ़े लिखे को फारसी किया, दिखलाई ही पड़ रहा था कि प्रासंगिक है। नाइनटीन सिक्सटी सेवन में जब सोवियत संघ में पूंजीवादी पुनर्स्थापना हो चुकी थी, महान बहस चल रही थी, चीन में अभी समाजवाद कायम था, महान सर्वहारा सांस्कृतिक क्रांति जारी थी, लेकिन फिर भी जो वेस्टर्न एकेडेमिया था, जो पश्चिमी अकादमिक जगत था, उसमें यह सवाल कई लोग उठाने लग गए थे कि मार्क्स की पूंजी कहाँ तक रेलेवेंट है और कहाँ तक वो आज के दौर के पूंजीवाद को समझने में हमारी मदद कर सकती है। आज भी ये पूछा जा रहा है और आज के बारे में बहुत सारी बातें की जा रही है कि भाई आज की दुनिया बहुत बदल गई, आज का पूंजीवाद बहुत बदल गया है और उसको मार्क्स की पूंजी से पर्याप्त नहीं है, सफिशिएंट नहीं है समझने के लिए। इनफैक्ट कई चीज़ों में वो गलत है, कई जगहों पे अब वो लागू नहीं होती, उसके कई जगहों पे विश्लेषण पुराने पड़ चुके हैं वगैरह वगैरह। लेकिन इस सवाल का कि पूंजी आज प्रासंगिक है या नहीं, इसका जवाब मुझे लगता है एक प्रति प्रश्न, एक काउंटर क्वेश्चन से दिया जाना चाहिए। प्रिसाइसली क्या ये नहीं पूछा जाना चाहिए कि पूंजी आज पहले हमेशा से ज्यादा प्रासंगिक है या नहीं। हमारा विचार है कि पूंजी आज पहले हमेशा से ज्यादा प्रासंगिक है। इसके कारणों पे हम थोड़ी देर में आएंगे क्यों हमारा ऐसा मानना है। ये सिर्फ कोई जुमला या कोई रेटोरिकल स्टेटमेंट या कोई क्लीशे नहीं है जो हर इस तरह के कमेमोरेशन के मौके पर एक सौ पचास साल मनाने पर या सौ साल मनाने पर पूछा जाए। ये वास्तव में एक बहुत ही हिस्टोरिकली वैलिड, ऐतिहासिक तौर पे वैध प्रश्न है कि ये पूछा जाए कि आज पूंजी क्यों ना माना जाए कि पहले हमेशा से ज्यादा प्रासंगिक है और पूंजी का विश्लेषण आज की दुनिया को समझने के लिए पहले से ज्यादा प्रासंगिक है। लेकिन उससे पहले एक दिलचस्प ऑब्जर्वेशन की तरफ मैं आपका ध्यान खींचना चाहूंगा।
पूंजी में दिलचस्पी पैदा होने का भी एक आवर्ती क्रम है, एक आप कह सकते हैं पीरियोडिसिटी, उसकी एक पीरियोडिक रेकरेंस होता है उसका। जिस तरीके से पूंजीवाद के संकट का पीरियोडिक रेकरेंस होता है, उसी तरीके से पूंजी में दुनिया भर में दिलचस्पी पैदा होने का भी एक आवर्ती चक्रीय क्रम है। आप अगर पूंजी छपने के बाद से पूंजी के अकादमिक जगत और क्रांतिकारी प्रैक्टिशनर्स, कार्यकर्ताओं की दुनिया पे उसके असर के इतिहास को देखें तो हम पाते हैं कि पूंजी में इंटरेस्ट कुछ खास खास मौकों पर पैदा हुआ। जिस वक्त पूंजी के ऊपर या पूंजी पर आधारित बहुत सारी रचनाएं लिखी गई। एक दौर था जो कि प्रथम विश्व युद्ध से लेकर द्वितीय विश्व युद्ध के बीच का दौर था, जिसके बीच में ग्रेट डिप्रेशन भी आता है, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में शुरू होता है और तीस के दशक के पूर्वार्ध के बड़े हिस्से तक वो संकट जारी रहता है। ये वो दौर था पहला जिसमें पूंजी के ऊपर तमाम रचनाएं प्रकाशित हुई, जिसमें हेनरिक ग्रॉसमैन की रचना थी थियरी ऑफ इकोनॉमिक क्राइसिस, जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में प्रकाशित हुई। उनकी ही एक दूसरी रचना थी Law of Accumulation and Collapse of Capitalist System, जो कि उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुई। रोजा लक्सेमबर्ग का एक्यूमुलेशन ऑफ कैपिटल भी उसी दौर में प्रकाशित हुआ। लेनिन का Imperialism Highest Stage of Capitalism भी उसी दौर में प्रकाशित हुआ। बुखारिन का World इकोनॉमी, जो इंपीरियलिज्म एंड World इकोनॉमी किताब है, वो भी इसी दौर में प्रकाशित हुई। रुडोल्फ हिल्फर्डिंग की किताब फाइनेंस कैपिटल इसी दौर में प्रकाशित हुई। ओटो बावर, हांस डॉइच, इस तरह के तमाम मार्क्सवादी इंटेलेक्चुअल्स थे, इकोनॉमिस्ट थे, सोशियोलॉजिस्ट थे, जिन्होंने इस समय कैपिटल के ऊपर कुछ मेजर काम किया, रिसर्च वर्क्स किए। और इसके अलावा बुर्जुआ एकेडेमिया में भी काफी काम हुआ। यही वो दौर था जब मार्क्स की कैपिटल को डिस्प्रूव करने, डिस्क्रेडिट करने के लिए भी तमाम रचनाएं लिखी गई। बोम बावर से लेकर तमाम लोग थे जो इसी वक्त मार्क्स के कैपिटल को डिस्क्रेडिट करने की भी कोशिश कर रहे थे। लुब्बे लुबाब ये कि पहला दौर जिसमें मार्क्स की पूंजी में एक जबरदस्त इंटरेस्ट का स्पर्ट आप देख सकते हैं, वो प्रथम विश्व युद्ध से दूसरे विश्व युद्ध के बीच का दौर था। द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होने के बाद जो बड़े पैमाने पे उत्पादक शक्तियों का विनाश हुआ और उसकी वजह से जो प्रॉफिटेबिलिटी का संकट था, जो मुनाफे की दर का संकट था, वो एक आप कह सकते हैं कि कंपैरेटिवली लंबे दौर के लिए दूर हुआ, जिसको विश्व इतिहास में और खासतौर पे यू एस इकोनॉमिक हिस्ट्री में गोल्डन एरा के नाम से जाना जाता है, केनेडी पीरियड। और जिस दौर में मतलब इस तरह की बातें होने लगी थी कि अब जो है वो कैपिटलिज्म के संकटों का इलाज ढूंढ लिया गया। वो इलाज जो है वो कीन्सियन वेलफेयरिज्म है, स्टेट स्पेंडिंग को बढ़ाकर डोमेस्टिक डिमांड को बढ़ावा देना, और इसके जरिए जो कैपिटलिज्म का संकट होता है उसका इलाज ढूंढ लिया गया। लेकिन ये आ, उल्लास से भरी चीत्कारें ज़्यादा टाइम तक टिक नहीं पाई और उन्नीस सौ साठ का दशक खत्म होते होते <clears throat> पूंजीवादी अर्थव्यवस्था पूरी दुनिया में एक बड़े संकट की तरफ आगे बढ़ रही थी। ये संकट शुरू तो उन्नीस सौ साठ के दशक में ही वास्तव में हो गया था, लेकिन इसका पहला बड़ा मैनिफेस्टेशन वो डॉलर गोल्ड स्टैंडर्ड के पतन के साथ उन्नीस सौ तिहत्तर में आया, ओपेक ऑयल क्राइसिस और डॉलर गोल्ड स्टैंडर्ड का पतन। और उस समय से लेकर अभी तक का जो दौर है, उसको आजकल जो पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि एक लंबी मंदी का दौर है। उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर अभी तक रियल प्रोडक्टिव इकोनॉमी में जो वास्तविक उत्पादक अर्थव्यवस्था है उसमें कोई रियल बूम नहीं आया, कोई वास्तविक तेजी नहीं आई है। ज्यादातर जो तेजी है वो आर्टिफिशियली जनरेटेड है, जो वो कृत्रिम कृत्रिम तौर पे पैदा की गई तेजी है, जिसका मूल कारण फिक्टिशियस काल्पनिक पूंजी, वित्तीय ओवर फाइनेंशियलाइजेशन के जरिए, उस पर हम आगे आएंगे कि वो किस तरीके से होता है, उस वजह से पैदा हुई। लेकिन अगला जो दौर था वो यही उन्नीस सौ साठ का दशक, उन्नीस सौ सत्तर का दशक था, जिस समय एक बार फिर से कैपिटल के ऊपर कई रचनाएं लिखी गई, कई मतलब बड़ी रचनाएं, वो आज भी एकेडमिया में काफी चर्चित है।